नमिश्कार आप देखरीं डॉक्टर साहिव आपके साथ मैं हूं उसकान और आज में इसाथ मौज़ूद है डॉक्टर निधिसिंग दरिश्का आपको बता दे कि यह बिहार की जानीमानी IVF Specialist है मैं नमिश्कार बहुत बस वागा देख मैं मैं आपसे जाना चाहूँगी कि हम महिला एं कि किसी भी एज में अपना एग फ्रीज करवा सकती है या या बस दार में जाना मैंolia एग freezing के साथ सबसे important है कि उसका purpose यह होता है कि हम healthy eggs को freeze कर सकें. और healthy eggs महिला में best age देखा गया है कि 25 to 38 years जो है वो best age होता है. इसके पहले के eggs में immature eggs मिलने के जाधा chances होते हैं और 38 years के plus के जो eggs होते हैं उसमें बहुत सारी chromosomal abnormalities आने के chances रहते हैं. आइडियली हम लोग suggest करते हैं कि आप 40 years से कम, in fact 38 years से नीचे आप अपने eggs freeze करा लें. आप साथी में हमसे भी जाना चोओंगे इसके expenses की अगर हम बात करें तो जो भी महला है अपना egg freeze करवाना चाहती है तो इसका खर्च किया पर सकता है? देखी ये खर्च आपको आपने कहां पर egg freezing कराना चूज किया है, किस center पर, किस शहर में उस पर depend करता है, पट मोटा-मोटी अगर हम बताएं तो जो आम तोर पर एक IVF cycle का खर्चा होता है, लगबग 1.5 लाक रुपैस में खर्च आता है और इसके अलावा आपके per year renewal fees लगत तो जो freezing का part है, initial part उसका खर्च एक से डिल्ला काता है, उसके बाद आपके renewal वो आपके center पर depend करती है, वो लगबग 12-25,000 रुपै आपको सालाना लगबग फीस लगती है, यह maximum हम लोग 10 साल तक preserve कर सकते हैं और इस बीच में जभी भी आपको pregnancy plan करनी हो तो इन eggs के तुरू आ pregnancy plan कर सकते हैं. इसके अलावा जैसे जिन महिलाओं में कुछ medical conditions हैं जिसके लिए कुछ उनको हाई-पावर कीमो-therapeutic agents लगते हैं या फिर cancer treatment की जरूरत है, चाहे हम रडियेशन ले रहे हो या कीमो-therapy ले रहे हो जरूरी नहीं है, वो यूट्रस या ओवरीज का का कैंसर हो, जरूरी नही कैंसर या फिर कोई भी किसी भी बॉडी के पार्ट का कैंसर हो, minimal exposure to radio therapy और कीमो-therapy से भी हमारे गोनाइट्स पे बहुत असर पड़ता है, हमारी एक्स की quality हैंपर हो जाती है, तो suggested होता है कि आप कोई भी cancer treatment शुरू करने के पहले अपना एक्स प्रिजर्फ करा लें, ताकि future कि अपनी प्रिगनेंसी प्लान कर सकें है, अजय कर दो एक बेवी की ही बात करें तो सभी एज़ात रहती कि उनका जो बेवी हो, वो हेल्दी हो, मैं अपसी जाना चाहूंगी, एक हल्दी बेवेई के लिए जो भी गर्वती महिला और जो प्रेगना लेडी है, वो क्या बहुत जरूरी है, anti-oxidants की मात्रा सही होनी चाहिए, और साथ में females के लिए बहुत important होता है कि वो throughout the pregnancy, एक doctor की guidance में कब कौन से vitamins लेने हैं, कब iron के tablets लेने हैं, calcium tablets लेने हैं, folic acid लेने हैं, इन चीजों का ध्यान रखे हैं, इन चीजों का ध्यान रखे हैं, इन चीजों का ध्या कहीं ने कहीं, प्रॉब्लम भी इससे हो सकता है, तो मैं आपसे जानना चाहूंगी, कि doctor, आप उन महिलाओं को क्या कहना चाहेंगी, देखिए, सबसे important होता है, कि the moment आपने घर में pregnancy check किया, आप पहले महिने में एक doctor से check-up जरूर कराएं, क्योंकि सबसे जल्दी से जल्दी क कर आएंगे, हम identify नहीं कर पाएंगे, और ऐसे condition में क्या होगा, कि अचानक से महिला हमारे पास collapsing condition में आएगे, tube फट चुका होगा, पेट में blood भर चुका होगा, तो यह emergency ना बने, इससे जरूरी है कि हम earliest take ultrasound जरूर करा लें, इसके अलावा twin pregnancy हो रही है कि नहीं, कुछ ऐसे complications कि नहीं, जिसे अंदर ही अंदर थोड़े खून का रिसाव हो रहा है, या फिर कुछ ऐसी compromised हमें condition लग रही है, कि यह pregnancy महिला लूज कर सकती है, तो इसके लिए important होता है, कि वो time पे first trimester में, जितना जल से जल उसे pregnancy का पता चलो, वो डॉक्टर के पास visit जरूर करें, तो आश मैं बल्थ तो कि र्श दोओवार्गड़त की ङडे मैं भी, एंदर रहा है, कि वो द्व만 के लिएकते हैं, जितना नहीं, कि सम्द tofu खासके शेड़ने, एंदर कि semicir malt, कि एंद्द करें भी, कि तो की कृ़शने आए एंसे p성이 सकता है, कि जे बुझने से अशहे हâte,